आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
देखिए, इस क्वेश्चन में बोला है एक स्ट्रिंग है जो कि हम स्ट्रेच कर रहे हैं बिटवीन फिक्स्ड पॉइंट्स जो कि 75 सेंटीमीटर दूर हैं। अगर ये ऑब्जर्व किया जाता है कि जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, उनके पास एक है 420 Hz की और एक है 315 Hz की। कोई और रेजोनेंट फ्रीक्वेंसीज नहीं है इन दो के बीच में। तो क्या हम बोल सकते हैं? हम बोल सकते हैं कि दोनों ये हमारी कंसेक्यूटिव रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी है, तभी तो इन दोनों के बीच में कोई और नहीं है। तो हमें बताना है लोएस्ट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी स्ट्रिंग की कितनी होगी। तो हम मान लेते हैं कि जो, ये देखो, पहली बात तो जो स्ट्रिंग है ये फिक्स्ड है एट बोथ एंड्स। तो जो स्ट्रिंग फिक्स्ड होता है दोनों एंड से, उसकी हम फ्रीक्वेंसी न्यू कैसे देते हैं किसी भी हार्मोनिक पे, वो हम देते हैं N V upon two L से। तो यहाँ पे हम बोल देते हैं ये दो कॉन्सिक्यूटिव हैं, तो यानी हमारा न्यू वन अगर हम जो बोल रहे हैं वो है 315 हर्ट्ज वाला, इसको मैं क्या बोल सकती हूँ, N V upon two L, ठीक है। और जो 420 हर्ट्ज वाला है उसे मैं बोल सकती हूँ 420 क्या होगा, इसके जस्ट नेक्स्ट वाला होगा N plus one V upon two L, ठीक है, ये आ गया। तो इनका मैं रेशियो ले लूँ तो यहाँ से क्या आ जाएगा, n plus one upon N, divide कर दूँ मैं, ये है मेरी वन और ये टू, मैं कर रही हूँ टू डिवाइडेड बाय वन, तो n plus one upon N आ जाएगा, v by two L, v by two L तो कैंसिल हो जाएगा, जाएगा four twenty upon three hundred and fifteen. इसे सॉल्व करूँगी आएगा three hundred fifteen N plus three hundred and fifteen मेरा फोर ट्वेंटी एन के इक्वल। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, एन हो जाएगा मेरा three hundred and fifteen upon four twenty minus three hundred and fifteen यानी थ्री। एन की वैल्यू आ गई हमारे पास थ्री, ठीक है। तो हम लिख सकते हैं कि जो मेरा 315 है वो क्या है, वो है three V upon two L. तो यहाँ से मैं we upon two L निकाल सकती हूँ। ये कितना होगा, ये होगा three hundred and fifteen upon three यानी 105 आ जाएगा। ये हो जाएगा मेरा v upon two L. हमें निकालना है लोएस्ट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी। हमें पता है कि जो रेजोनेंट फ्रीक्वेंसीज होती हैं string fixed at both ends के केस में, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है एन के। तो हमारी एन की लोएस्ट वैल्यू क्या हो सकती है, लोएस्ट वैल्यू ऑफ एन हो सकता है वन। तो लोएस्ट रेजोनेंट फ्रीक्वेंसी के लिए हम अपने फॉर्मूला में वन रख देंगे।
ये कितनी होगी? ये होगी फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी यानी v upon two L N को वन रख दिया। तो ये हमने यहाँ से निकाला था, ये आएगी 105 Hz तो ये हमारा आंसर हो गया। और ये कौन सा ऑप्शन है? ये है मेरा A option. Therefore A option is correct.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।